Hello students, welcome to my channel. तो BA 5th semester English literature के पेपर 2 में आपके सिलेबस में dollar bahu Sudha Murty का एक नॉवेल है। तो ये नॉवेल मैं पढ़ा चुकी हूँ और उस पर जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर है उसकी वीडियोस भी मैं अपलोड कर चुकी हूँ। देखिए, जो नॉवेल के अंदर मेन कैरेक्टर होते हैं उनका कैरेक्टर स्केच एग्जाम में लॉन्ग क्वेश्चन में पूछा जाता है। तो आज की इस वीडियो का आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से 2024-25 के लिए। Give the character sketch of Vinuta. ये 24-25 के लिए तो इम्पॉर्टेंट है ही, बट आने वाले ईयर्स के लिए भी ये इम्पॉर्टेंट है क्योंकि कैरेक्टर स्केच जो है ये हर साल पूछा जाता है, तो आने वाले वर्षों के बच्चे भी इसको अच्छे से तैयार करेंगे। तो विनुता जो है मेन कैरेक्टर है इस नॉवेल में, तो उसका कैरेक्टर स्केच बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए देख लेते हैं कि आपको एग्जाम में कैसे लिखना है। ये बात मैं पहले भी आपको बता चुकी हूँ कि किसी भी कैरेक्टर स्केच को जब आप एग्जाम में लिखते हैं तो हेडिंग बाय हेडिंग लिखा करें, आपको मार्क्स अच्छे मिलते हैं। बाकी अदर जो नॉवेल हैं उन पर भी मैं वीडियोस अपलोड कर चुकी हूँ, तो आपका 8 यूनिट पर पूरा कंप्लीट वीडियोस आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, पेपर 1 पेपर 2 हर एक सब्जेक्ट का। चलिए देखते हैं। फर्स्ट हेडिंग है विनुता के कैरेक्टर स्केच में इंट्रोडक्शन। सबसे पहले आप इंट्रोडक्शन दीजिए उसके बारे में, आखिर ये है कौन। Vinuta is the main character in the novel Dollar Bahu by Sudha Murty. Sudha Murty के नॉवेल dollar bahu में विनुता मेन कैरेक्टर है। She is a kind, simple and caring woman who values relationships over money. ये काइंड है, दयालु है, सिंपल है और केयरिंग वुमेन है, ख्याल रखती है लोगों का, अपने फैमिली के लोगों का। Who values relationship, जो रिलेशनशिप को ज़्यादा वैल्यू देती है ओवर मनी, मनी से ज़्यादा। इसकी जो सास थी, मदर इन लॉ जो थी इसकी गौरम्मा, वो मनी पर ज़्यादा फोकस करती थी। वो थोड़ा ग्रीडी टाइप की मदर थी और अपने बेटा बहू विनुता और गिरीश को कम प्यार करती थी क्योंकि ये लोग इंडियन रुपीस कमाते थे। तो जो dollar bahu थी उसको प्यार ज़्यादा करती थी जो अमेरिका में रहती थी। लेकिन विनुता पैसों से ज़्यादा रिश्तों पर ध्यान देती थी। Vinuta is married to Girish. Vinuta की शादी गिरीश से होती है, ए मिडिल क्लास मैन, जो एक मिडिल क्लास आदमी है, बैंक में क्लर्क होता है। And lives in India with his family. और गिरीश इंडिया में अपनी फैमिली के साथ रहता है, जबकि गिरीश का बड़ा भाई जो था वो अमेरिका में रहता है। तो गिरीश की माँ जो थी अमेरिका वाले बेटा बहू को ज़्यादा प्यार करती थी क्योंकि वो डॉलर कमाते थे। सेकेंड हेडिंग है आपकी अपीयरेंस, यानी विनुता दिखती कैसी थी, तो इसके बारे में भी एक हेडिंग ज़रूर डालिएगा। Vinuta a simple girl and an orphan. Vinuta बहुत ही सिंपल लड़की है और अनाथ थी ये, इसका कोई नहीं था, माता पिता मर चुके थे। Vinuta is described as having fair skin. Vinuta के बारे में डिस्क्राइब किया गया है कि इसकी स्किन फेयर है।
बोल्ड ब्लैक आईज, काली आंखें हैं, ए स्ट्रेट नोज़ और सीधी नाक है इसकी, and long thick hair braided into a plait, और इसके जो बाल हैं वो लंबे घने हैं। तो इसके बारे में इस तरह से डिस्क्राइब किया गया है कि ये ऐसी दिखती है। थर्ड हेडिंग है सिंपल एंड काइंड नेचर, यानी कि सरल और दयालु स्वभाव। इसका जो नेचर है बहुत ही सिंपल एंड काइंड है। Vinuta is a simple kind hearted woman. Vinuta बहुत ही सरल और दयालु दिल वाली महिला है। Who values relationships over material wealth, जो कि भौतिक धन से ज़्यादा रिश्तों को महत्व देती है। मटेरियल का मतलब होता है भौतिक, वेल्थ मतलब होता है धन या मनी आप कह सकते हैं। तो ये पैसों से ज़्यादा और भौतिक दुनिया यानी लग्जरी लाइफ से ज़्यादा ये रिश्तों को महत्व देती है, प्यार देती है। She is caring and always puts her family first. ये बहुत केयरिंग है और हमेशा ये अपने परिवार को रखती है सबसे पहले। पुट्स मतलब रखना, हर फैमिली फर्स्ट, ये अपनी फैमिली को हमेशा हर चीज़ से पहले रखती है क्योंकि ये बहुत ही अच्छी काइंड नेचर वाली लड़की है। फोर्थ हेडिंग है विनुता के कैरेक्टर स्केच में हार्ड वर्किंग एंड रिस्पॉन्सिबल। ये मेहनती और ज़िम्मेदार है। She is hard working and responsible. इस नॉवेल को जब आप लोगों ने पढ़ा तभी आपको विनुता के बारे में ये अंदाज़ा लग गया होगा कि ये कितनी ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल और हार्ड वर्किंग लड़की है। ऑलवेज ट्राइंग हर बेस्ट, वो हमेशा बेस्ट यानी सही करने की कोशिश करती है, मेहनत करती है। To take care of her in laws and household, ये बहुत ही ज़्यादा मेहनत करती है अपने घर के कामों में। And take care of her in laws, और अपने सास ससुर का भी बहुत ज़्यादा ख्याल रखती है। She is dedicated to her duties as a wife and daughter in law. ये अपनी ड्यूटीज़ को बहुत ही अच्छे से पूरा करती है as a wife and as a daughter in law, मतलब एक बहू और बीवी के रूप में ये अपने कर्तव्यों को अच्छे से पूरा करती है। Vinuta tries to ignore her mother in law's taunts. Vinuta tries करती है, कोशिश करती है इग्नोर करने की हमेशा अपने मदर इन लॉ के ताने को। जैसे इसकी जो मदर इन लॉ है गौरम्मा, ये हमेशा इसे ताना देती रहती है कि विनुता अच्छी नहीं है, कम कमाती है, टीचर है, इंडियन रुपीस कमाती है, मेरी बहू जमुना अमेरिका में रहती है, dollar bahu है, स्टैंडर्ड है, मतलब हर तरह से इसको सुनाती रहती थी इसकी सास। मगर ये फिर भी हमेशा अपने सास के तानों को नज़रअंदाज करती थी और उनका अच्छे से ख्याल रखती थी। मतलब पैसों को एक साइड रखकर ये अपने सास ससुर का एक बहू और बेटी की तरह ख्याल रखती थी। फिर भी इसे ससुराल में हमेशा अपनी सास का ताना सुनना रहता था।
तो उन सब चीज़ों को नज़रअंदाज करके ये हमेशा मेहनत करती थी। तो इससे भी आप पता लगा सकते हैं कि ये कितनी अच्छी लड़की है। आपकी देखिए फिफ्थ हेडिंग है नेग्लेक्टेड एंड अंडर वैल्यूड, यानी उपेक्षित और कम आंकी गई। मतलब इसकी सास ने इसे कम आंका और उपेक्षित समझा। Despite her efforts, Vinuta often feels neglected because her mother-in-law prefers her wealthy sister-in-law Jamuna, who lives in the USA. अपने सभी प्रयासों के बावजूद भी इतनी मेहनत ये करती थी, डिस्पाइट हर एफर्ट्स, अपने इतनी सारी मेहनत और प्रयासों के बावजूद भी विनुता ऑफन फील्स, विनुता अक्सर महसूस करती है नेग्लेक्टेड यानी उपेक्षित, because her mother in law prefers her wealthy sister in law Jamuna who lives in the USA। क्योंकि इसकी सास जो है हमेशा अपनी अमीर बहू जमुना को ज़्यादा महत्व देती है, ज़्यादा प्यार देती है, क्योंकि वो अमेरिका में रहती है। मतलब वो तो सास का ख्याल भी नहीं रखती, दूर रहती है, तो भी सास के मुंह पर सिर्फ जमुना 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 है। क्यों? क्योंकि वो अमेरिका में रहती है, उसका हस्बैंड डॉलर कमाता है। तो मतलब विनुता इतना सब कुछ करके भी हमेशा प्यार नहीं पाती थी, ताने ही सुनती थी। विनुता के कैरेक्टर स्केच में 6 हेडिंग है हर लविंग नेचर। इसका जो नेचर है प्यार करने वाला है। Vinuta is humble and does not chase material wealth. Vinuta humble है और कभी ये मटेरियल वेल्थ को अपने ऊपर हावी नहीं होने देती। She believes in love, family values and staying true to her roots. और ये बिलीव करती है प्यार में, परिवार में, और परिवार को ये हमेशा वैल्यू देती है और इसे सच्चाई के साथ रहना अच्छा लगता है। Vinuta does not desire riches luxury. Vinuta को इच्छा नहीं है, डिज़ायर नहीं है रिचेज लग्जरी लाइफ की। जैसे इसकी जो जेठानी है, सिस्टर इन लॉ जो इसकी है जमुना, वो क्या है, वो लग्जरी लाइफ में बिलीव करती है, पैसों में यकीन रखती है और अपने आप को हमेशा दिखावा करती रहती है कि मैं अमीर हूँ, इस तरीके से। तो विनुता के अंदर ये सारी चीज़ें नहीं है। She finding happiness in simple things, और ये हमेशा खुशी पाती है सिंपल चीज़ों में। तो इसका जो नेचर है काफ़ी ज़्यादा लविंग है। सेवेंथ हेडिंग है कॉन्क्लूजन। देखिए लास्ट हेडिंग किसी भी कैरेक्टर स्केच में आप कॉन्क्लूजन ही डाला करें। तो Vinuta's character is a symbol of inner strength and humility. Vinuta का जो कैरेक्टर है वो आंतरिक शक्ति, और विनम्रता का प्रतीक है। She handles life's challenges with patience and grace. और वो अपने लाइफ की चुनौतियों को, चैलेंजेस को हमेशा धैर्य और गरिमा के साथ संभालती है। Never allowing bitterness to overcome her values. और वह कभी कड़वाहट को अपने मूल्यों के ऊपर हावी नहीं होने देती। तो कैरेक्टर स्केच में कंक्लूजन में आप ये ज़रूर लिखिएगा। और ये 7 हेडिंग के माध्यम से हम लोगों ने Vinuta का कैरेक्टर स्केच देखा, तो बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसको तैयार कीजिएगा, लॉन्ग में पूछता है। उसके अलावा आपके सिलेबस में जितने भी नॉवेल दिए गए हैं उन पर शॉर्ट लॉन्ग सभी प्रकार के मैंने वीडियोस अपलोड कर दिए हैं, short answer type question, long answer type question. तो आपको मैं प्लेलिस्ट की लिंक दे दूंगी इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो आप लोग सब देख लीजिएगा paper 1 and paper 2 English literature का। और इसके अलावा भी अदर सभी सब्जेक्ट का आपको हमारे चैनल पे मिलेगा, तो विजिट ज़रूर कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा ताकि हर कोई एग्जाम की तैयारी अच्छे से कर सके। बेस्ट ऑफ लक, हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।